Welcome back to my channel दोस्तों। दोस्तों, आज का जो ये video है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि यह video में मैं बताने वाला हूँ कि लास्ट video में मैंने जो क्वेश्चन किया था उसके विनर कौन-कौन हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं यह video स्टार्ट करता हूं और मैं आप लोगों को यह बताने वाला हूं कि इसमें विनर कौन-कौन हैं। तो कलाकार को नमस्कार दोस्त। यहाँ पर मैंने जो कलर यूज़ किया है और जो दीवार पे मैं बना रहा हूँ और ये मुझे कितना समय लगा बनाने में, ये कौन सा इलाका है, ये कहाँ पर हो रहा है, कितने भीड़ भाड़ वाला इलाका है कि खाली इलाका है, मैं सारा बात आप लोगों से करूँगा। और यहाँ पर जो मुझे ऑर्डर मिला है किस प्रकार से मिला था ये भी मैं आप लोगों से बात करूँगा। ये सारा पॉइंट जो आप देख रहे हो, धीरे-धीरे मैं आप लोगों को इस पॉइंट के ऊपर में प्रकाश डालते रहूँगा। आप इस video में बने रहो। और मैं आप लोगों से ये भी बोलता हूँ कि पिछले बार जो मैंने क्वेश्चन किया था वो क्वेश्चन के जो आंसर दिए हैं, जो विनर हैं, मैं उनका भी नाम यहाँ पर डिस्प्ले करने वाला हूँ। तो video को आप लोग ध्यान से सुनना, क्योंकि आज भी एक क्वेश्चन इस पे छिपा हुआ है और तो और मैं आप लोगों से वो भी पूछूंगा, तो आप लोग video को ध्यान से देखना क्योंकि इसी में आपको आंसर भी मिल जाएगा। दोस्तों, रंगों के खेल में बहुत ही मज़ा आने लगा है। अब जो जिस हिसाब से मैं video बना रहा हूँ, जिस हिसाब से आप लोग मुझे प्यार दे रहे हैं, उस हिसाब से मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है। और मैं ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कर रहा हूँ कि और भी तरह-तरह का video और जल्दी से जल्दी लाता रहूँ, जिससे कि आपका भी मनोरंजन हो और तो और मैं आप लोगों का भी नाम बार-बार अपने video के माध्यम से ले सकूँ। मुझे बहुत ही अच्छा लगता है अगर मैं आप लोगों का नाम लेता हूं और अपने video के माध्यम से आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा जानता हूं। इससे हम दोनों का जो प्यार है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो दोस्तों, आप अपना प्यार इसी तरह से मेरे ऊपर में बनाए रखें और video को हमेशा इसी तरह से लाइक और सब्सक्राइब करते रहें, जिससे कि मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा। और हाँ दोस्तों, जिन्होंने भी सब्सक्राइब कर दिया है वो भी अनसब्सक्राइब करके फिर से सब्सक्राइब कर देना, जिससे कि आप लोगों का प्यार हमेशा इसी तरह से बना रहे और आप लोग भी ध्यान देते रहो कि हाँ मैं क्या और बताने वाला हूँ और क्या करने वाला हूँ। दीवार का कुछ मैं बात कर लेता हूँ। ये जो दीवार है ये बारह बाई छः का दीवार है और इस पे मैं जो काम किया हूँ तकरीबन आठ दिन समय लगा है। इसमें आप देख रहे हो एक बोर्ड का भी कनेक्शन है और ये बोर्ड का कनेक्शन बाधा का काम कर रहा था, उसके बावजूद भी मैंने इसे इग्नोर करते हुए अपना काम करता गया। Video बनाने के दौरान आपको आमने-सामने से बहुत सारा आवाज़ आपको सुनने में मिलेगा, जैसे कि अभी आपको खड़खड़ का आवाज़ सुनने मिला, कभी अभी पंछी का आवाज़ सुनने मिलेगा, है ना। तो अभी मैं नेचुरल आवाज़ रखने का कोशिश किया हूँ कि इससे आपको भी असुविधा ना हो और मुझे भी बात करने में बहुत ही ज़्यादा आराम मिले। जब मैं यह ऑर्डर लेने के लिए यहाँ पर आया था, जब मुझे ये ऑर्डर मिला तो उस समय बात हो रहा था कि मैं कौन सा painting बनाऊंगा। तो जो हमारे यहाँ पर सब्सक्राइबर हैं जिन्होंने मुझे बुलाया था, उन्होंने कहा कि आप यहाँ पर बनाओ राधा कृष्ण का पोर्ट्रेट। तो मैं बोला ठीक है। यहाँ पर मैंने पहले दीवार को देखा, दीवार उस तरह से बनाने लायक था कि हाँ करना है कि इसमें और भी कुछ कलर और भी ज़्यादा एक्सपेंसिव वाला देना है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को यह बता दूं कि ज़्यादा एक्सपेंसिव कलर नहीं लगाया गया है इसमें, इस दीवार में, और ये दीवार जो है बहुत ही स्मूथ है, इसलिए बनाने में बहुत मज़ा आ रहा था। मैंने यहाँ पर छोटे से छोटे ब्रश का यूज़ किया है और ज़्यादा से ज़्यादा बारीकी काम को यहाँ पर दिखाने का कोशिश मैंने किया है। और यहाँ पर हर रोज़ 200 से 250 लोग आते हैं खाना खाने के लिए, वो लोग भी यहाँ पर आके इस painting को पसंद कर रहे थे हर दिन। जिस होटल में काम चल रहा है ये होटल बहुत ही भीड़ भाड़ वाला आ, होटल है, जिसमें बहुत ज़्यादा लोग आते हैं हर दिन खाना खाने के लिए। तो यहाँ पर जब मैं बना रहा था, जब मुझे मौका मिला इस तरह का काम करने का, तो मुझे बहुत ही मज़ा आ रहा था, क्योंकि लोग हर एक तरह के लोग आ रहे थे और इस painting को अपना अपना मत रख रहे थे कि यह painting में ये होना चाहिए और भी इसमें ज़्यादा ब्राइट कलर होना चाहिए और भी थोड़ा डल कलर होना चाहिए और थोड़ा कोई कैरेक्टर पीछे जाना चाहिए, कोई कैरेक्टर आगे आना चाहिए, इस तरह का तरह तरह का बातें हो रहा था। तो मुझे बहुत ही मज़ा आ रहा था इस तरह से काम करने में, क्योंकि मुझे बहुत कुछ सीखने मिल रहा था। दोस्तों मैं आप लोगों को यह बता दूं कि लास्ट विनर जो हैं वो है अर्पिता अग्रवाल और अपूर्व दुबे। आप दोनों को बहुत बहुत धन्यवाद, आपने video पूरा देखा और मेरा जो क्वेश्चन था उसका आंसर आप दोनों ने सटीक दिया, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों अगर आप इसी तरह से मेरा video देखते रहें और मुझे सपोर्ट करते रहें तो मैं आने वाले समय में आप लोगों के लिए बहुत कुछ करने वाला हूं, और तो और मैं कुछ ना कुछ रिव्यू भी लाने वाला हूं आप लोगों के लिए आगे video में भी। दोस्तों मैं इस दीवार के बारे में आपको बता दूं कि ये दीवार जो है ये वॉल पुट्टी का दीवार है, इसके ऊपर में प्लास्टिक पेंट का काम किया गया है और यह दीवार बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है और इसको पाँच से सात साल पहले बनाया गया था। इस तरह का वो जो आ, काउंटर के मालिक हैं उन्होंने मुझे बताया। तो ये जो स्मूथ जो दीवार है बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था काम करने में, क्योंकि इसमें जो मैं बना रहा हूँ, यहाँ पर जो painting मैं कर रहा हूँ, इसमें दो तरह का मैं मीडियम डाला हूँ, एक है फ़ाइन art का और एक है रियलिस्टिक art का। फ़ाइन art में मैंने काम किया है कि जो बहुत ज़्यादा स्मूथ है उसको मैं रब बनाया हूँ और जो स्मूथ काम है उसको रियलिस्टिक art में मैं कन्वर्ट कर दिया हूँ। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि जो आपको यहाँ पर दिख रहा है वो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ लग रहा है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर स्मूथ नहीं है। अगर आप सामने से देखोगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा कि ये बहुत ज़्यादा रफ़ काम है। रफ काम होने के कारण ही यह बहुत ज़्यादा रियलिस्टिक दिख रहा है और बहुत ही खूबसूरत दिख रहा है। दोस्तों आज का जो क्वेश्चन है वो ये है कि इसमें आप video में पूरा देखते रहो और video में पूरा देखने के दौरान आपको एक नाम मिलेगा, वो नाम को आपको जोड़ना है और नाम को जोड़ने के बाद आप मुझे कमेंट करके बताना कि वह कौन सा नाम है। दोस्तों ये बहुत ही अच्छा एक सब्जेक्ट है जो कि आपको भी बहुत मज़ा आएगा। और जो विनर होते हैं मैं नेक्स्ट टाइम उनका फिर से नाम लूँगा अपने नेक्स्ट video में। राधा कृष्ण का यह video आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।
दोस्तों, जो मैंने आप लोगों से क्वेश्चन किया है उसका सेंटेंस जो कि पूरा का पूरा video आप देखोगे तब आपको मिल जाएगा, उसको जोड़ना है और वो सेंटेंस को पूरा करना है और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। सेंटेंस को जोड़ने के लिए video आपको पूरा देखना होगा, इसलिए ध्यानपूर्वक video पूरा देखें। दोस्तों, अगर आप मुझे फेसबुक में देख रहे हो तो फेसबुक के पेज को लाइक कर देना, अगर इंस्टाग्राम में हो तो इंस्टाग्राम को फॉलो कर लेना। दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हो कि मैंने यह painting कहाँ क्रिएट की है और किस होटल में, तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मैं फिर से एक video बना दूंगा और पूरा का पूरा यह video मैं बनाऊंगा कि ये होटल का रास्ता किधर से है और किधर जाना है और किस जगह में यह काम किया गया है। मैं अपने video के माध्यम से एक तो छोटा सा फिल्म बनाऊंगा और आपके सामने प्रस्तुत कर दूंगा। चलिए तो मिलते हैं एक नेक्स्ट video में। अभी के लिए बाय बाय दोस्तों।